कॉंग्रेस नेता शशी थरूर जो आए दिन किसी ना किसी मुद्दे को लेकर चर्चा में रहते हैं अब उन्होंने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की दाढ़ी को लेकर मुद्दा बना दिया है जिसको लेकर केंद्रिय मंत्री बी मुद्दी धरन और शशी थरूर एक दूसरे से सोशल मीडिया पर भिड़ गए शशी थरूर ने पीएम मोदी की दाढ़ी पर तंज कस्ते हुए ट्वीट किया था और साथ ही उन्होंने पीएम की दाढ़ी वाली पांच तस्वीरे पोंस्ट की थी इसमें उनकी दाढ़ी अलग-अलग साइज में दिख रही थी ग्राफिक्स में दिखाया गया था कि साल 2017 वे 18 की चौथी तिमाही में भारत की जीडिपी 8.1 फीस दी थी जो कि 2019 से 20 की दूसरी तिमाही में गिर कर 4.5 रह गए इस ट्वीट के साथ ही उन्होंने लिखा कि इसे कहते हैं ग्राफिक्स इलस्ट्रेशन के माइने उनके इस ट्वीट के जवाब में केंद्रिय मंत्री वी मुर्ली धरन ने शशी थरोर की आलोचना की है इस पर थरोर ने जवाब दिया कि संग्यों में हास्य वोध न होना एक पुरानी समस्या है इस पर मुर्ली धरन ने ट्वीट किया कि जल्दी ठीक हो जाएए शशी थरोर मैं आयुश्मान भारत के तहट अस्पताल में आपकी व्यवस्था करवा दूँगा अपने बिमारी से जल्दी ठीक हो जाएए इसके जवाब में धरोर ने लिखा मैं आशवस्थ हूँ कि मेरी जो भी बिमारी है उसका इलाज संभव है लेकिन आपके जैसे संग्यों में हास्य वोध ना होना एक पुरानी बिमारी है उन्होंने कहा कि और इसके लिए आईश्मान भारत के तहट भी कोई इलाज नहीं है ब्रेकिंग न्यूज रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका वो भी हर्याना सरकार की अफॉर्डबल हाउसिंग योजना के साथ जिसके तहट आपको मिलेगी 6 लाख रुपे तक की सुविधाओं के रूप में सबसीडी जैसे की फ्री पार्किंग, EDC, IDC फ्री, क्लब चार्जेस फ्री और मेंटिनेंस फ्री और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं तो आज ही बिना देर किये, अपने सपनों का घर बुप करेंगे